हेलो गाइस, सौ क्वेश्चन वाले इस वीडियो को ज़रूर देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये ANM GNM के एंट्रेंस एग्जाम के लिए। तो फटाफट शुरू करते हैं क्योंकि क्वेश्चन है ज़्यादा। तो चलिए देखते हैं पहले प्रश्न के साथ। जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाता है? क्षारक, क्षार, संचारण या क्षारण। चार ऑप्शन। जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाता है? आपका जो सही आंसर है वह है क्षार। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वह होगा क्षार। अगला प्रश्न, फटाफट क्वेश्चन देखते हैं क्योंकि क्वेश्चन की संख्या ज़्यादा है। निम्न में से कौन सा प्रबल अम्लीय होता है? P H seven, P H fourteen, P H zero या पी एच थ्री। तो आपको जो सही आंसर आप नीचे देख सकते हैं जीरो, पी एच जीरो जो है आपका प्रबल अम्लीय होता है। प्रबल अम्लीय यहाँ पर पूछा गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, तीसरा प्रश्न, पोटेशियम तत्व का प्रतीक है क्या है? पोटेशियम तत्व का प्रतीक पी के पी टी या एफ। तो के होगा यहाँ पर सही ऑप्शन आप देख सकते हैं के, पोटेशियम का जो है के आंसर सही होगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोने के लेटिन का नाम क्या है? सोने के लेटिन का नाम क्या है? फेरम, ओरम, केलियम या अर्जेंटम। सही आंसर आप देख सकते हैं नीचे ओरम। ठीक है, तो सोने का ओटिम नाम जो है, लेटिन नाम जो है वो आपको अभी आंसर में दिखाया गया है ओरम। ठीक है, तो आपको जो सही आंसर ओरम होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, परमाणु के संयोजक क्षमता रखने को क्या कहते हैं? संयोजकता, परमाणु कक्ष, उत्प्रेरकता या परमाणु संख्या। तो जो आपका सही आंसर होगा वह होगा संयोजकता। संयोजकता आपका राइट आंसर यहाँ पर देख सकते हैं, संयोजकता। नेक्स्ट छठवां प्रश्न देखेंगे, किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉन को प्रथम कक्ष को क्या कहते हैं? इलेक्ट्रॉन के प्रथम कक्ष को क्या कहते हैं परमाणु में? चार ऑप्शन के एल एम एन। तो सही आंसर जो है के, के यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सातवां, परमाणु इलेक्ट्रॉन त्यागने पर क्या हो जाते हैं? धनावेशित, ऋणावेशित, उदासीन या अधिक सक्रिय। तो परमाणु इलेक्ट्रॉन त्यागने पर क्या हो जाते हैं? आंसर आप देख सकते हैं धनावेशित। ठीक है, तो आपका जो पहला आंसर होगा वह होगा राइट आंसर धन आवेशित। अगला प्रश्न देखते हैं आठवां, पदार्थ की प्रमुख अवस्था से क्या होती है? पदार्थ की प्रमुख अवस्था क्या होती है? ठोस, गैस, तरल या उपरोक्त सभी। तो आपका जो सही आंसर होगा वह डी ई होगा, उपरोक्त सभी। ठीक है, पदार्थ की तीनों अवस्थाएं हो सकती हैं, तो ये सभी आंसर सही होंगे।
अगला प्रश्न देख लेते हैं, नौवां प्रश्न देखेंगे यहाँ पर, पदार्थ का ठोस से द्रव में बदलने को क्या कहते हैं? पदार्थ का ठोस से द्रव में बदलने को क्या कहते हैं? पिंडन, गलन, गलनांक, क्वथनांक। तो जो सही आंसर है आपका गलन, गलन आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, पिंडन क्या कहलाता है? पिंडन ठोस का द्रव में बदलना, द्रव का ठोस में बदलना, गैस का द्रव में बदलना या मोम का जलना। तो पिंडन जो है वो कहलाता है द्रव का ठोस में बदलना। ये एक आंसर आप देख सकते हैं, द्रव का ठोस में बदलना। अगला प्रश्न देखते हैं ग्यारहवां, मधुमक्खी के जहर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? मधुमक्खी के जहर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? एसिटिक, गंधक, हाइड्रोक्लोरिक या फॉर्मिक। तो आपका जो सही आंसर है वह है गंधक। ठीक है, तो मधुमक्खी के जहर में गंधक अम्ल पाया जाता है, गंधक। ये गंधक आपका राइट आंसर होगा। बारहवां प्रश्न, द्रव जिस ताप पर उबलता है उसे क्या कहते हैं? गलनांक, क्वथनांक, वाष्पन या उपरोक्त कोई नहीं। तो आपका जो सही आंसर है वह क्वथनांक होगा। द्रव जिस ताप पर उबलता है उसे क्वथनांक कहते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे तेरहवां, अपघटन क्रिया को क्या होता है? पदार्थ का जटिल अणु में बनना, पदार्थ का सरल में टूटना, उपरोक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो जो सही आंसर है वह आपका आप देख सकते हैं आंसर में, पदार्थ का सरल से टूटना, पदार्थ का सरल से टूटना अपघटन कहलाता है। अगला प्रश्न देखेंगे चौदहवां, ऊष्मा उत्पन्न में होती है। ऊष्माक्षेपी क्रिया में, ऊष्मा शोषी क्रिया में, मंद क्रिया में, तीव्र क्रिया में। तो जो सही आंसर है वह ऊष्माक्षेपी क्रिया में। ऊष्माक्षेपी क्रिया में ऊष्मा उत्पन्न होती है, तो आपका ये आंसर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए पंद्रहवां, धातुओं के प्रमुख गुण होते हैं तान्यता, आघात वर्धनीयता, ताप चालकता, उपरोक्त सभी। तो आपका जो सही आंसर है पंद्रहवें का उपरोक्त सभी। धातुओं में ये सभी गुण पाए जाते हैं, तो ये सारे आंसर सही होंगे। अगला प्रश्न, तांबे के प्रमुख अयस्क को कहते हैं। तांबे का जो प्रमुख अयस्क है उसे क्या कहते हैं? मेलाकाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट या मेलाकाइट ग्रीन। तो सही आंसर है आपका मेलाकाइट ग्रीन, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। तांबे के अयस्क को कहते हैं मेलाकाइट ग्रीन। अगला प्रश्न देख लेते हैं सत्रहवां, लिमोनाइट किस धातु अयस्क से मिलकर बना है? तांबा, लोहा, चांदी, सोना। तो लिमोनाइट जो है वह लोहा से मिलकर बना है, उस धातु का नाम क्या है? लोहा। नेक्स्ट अठारहवां, ढलवा लोहे की विशेषता क्या होती है? कठोरता, भंगुरता, शीघ्र गलने वाला, उपरोक्त सभी। ढलवा लोहे की विशेषता बतानी है, तो आपका जो सही आंसर है वह है उपरोक्त सभी। ढलवा लोहे में ये सभी गुण पाए जाते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, उन्नीसवां प्रश्न देख लेते हैं। स्टील में विशेषता प्रदान करने के लिए उसमें कौन सी धातु भी मिलाई जाती है? निकल, टंगस्टन, मैंगनीज, उपरोक्त सभी। सही आंसर उपरोक्त सभी। ये सभी चीज़ें स्टील में मिला दी जाती हैं ताकि उस वह और विशेष बन सके। तो अगला क्वेश्चन बीसवां, पिटवा लोहे का उपयोग किसमें किया जाता है? तार बनाने में, कीले बनाने में, जंजीर बनाने में, उपरोक्त सभी। पिटवा लोहे का यूज़ तो आप देख सकते हैं पर उपरोक्त सभी। तार, कीले, जंजीर ये सभी बनाने के लिए हमें पिटवा लोहे का यूज़ किया जाता है। अगला प्रश्न इक्कीसवां, हवाई जहाज़ की बॉडी बनाने में किस मिश्र धातु का उपयोग होता है? बताना है। देखिए, magnesium, duralumin, German silver, rolled gold. सही आंसर है ड्यूरालुमिन। ड्यूरालुमिन ये आपका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, सिक्के बनाने की किस धातु में तांबे के साथ अन्य धातु को भी मिलाया जाता है? टिन, फास्फोरस, उपरोक्त सभी, उपरोक्त में से कोई नहीं, टिन। तो आप देख सकते हैं सिक्के बनाने में तांबे के साथ टिन का उपयोग भी किया जाता है। अगला प्रश्न तेईसवां, कंप्यूटर चिप बनाने को किस काम में लिया जाता है? किस धातु को काम में लिया जाता है? यहाँ पर misprint, silicon, phosphorus, tungsten, plastic, sulphur. आपका जो राइट आंसर है वह है, देख सकते हैं आंसर सिलिकॉन। ठीक है, तो कंप्यूटर चिप बनाने में सिलिकॉन का भी यूज़ किया जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कपड़ों से वसा का दाग हटाने में प्रयोग करते हैं अमोनिया, गंधक, नाइट्रिक अम्ल या नमक का अम्ल। तो यहाँ पर जो सही आंसर है अमोनिया। कपड़ों से वसा का दाग हटाने के लिए अमोनिया का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट, बर्तनों की सफाई के लिए किस रसायन पदार्थ का उपयोग करते हैं? Ammonia, ammonia chloride, sodium chloride, silica, silica. तो आपको जो सही आंसर है बर्तनों में सफाई के लिए अमोनियम क्लोराइड का उपयोग किया जाता है।
आप देख सकते हैं ये सही आंसर आपका। अगला प्रश्न देखेंगे छब्बीसवां, कार्बन किस युक्त का पदार्थ है? हीरा, ग्रेफाइट, फुलरीन, उपरोक्त सभी। ये उपरोक्त सभी, उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन क्या था? कार्बन किस युक्त का पदार्थ है? ये मतलब सारे कार्बन से बने पदार्थ हैं। अगला प्रश्न सैंतीसवां, निम्न में से कौन सा विद्युत कुचालक है? हीरा, ग्रेफाइट, फेरम या कॉपर। तो यहाँ पर विद्युत कुचालक बताना, तो हीरा, हीरा आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं अड़तीस नंबर का, उत्कृष्ट धातु नहीं है? सोना व चांदी, चांदी व पारा या प्लेटिनम या एल्यूमिनियम। तो आपका जो सही आंसर है वह है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम जो है वह उत्कृष्ट धातु नहीं है, एल्यूमिनियम राइट आंसर। अगला प्रश्न देख लेंगे हम उनतालीस नंबर का, ब्रह्मांड में सबसे सर्वप्रथम उत्पन्न होने वाला तत्व किसे कहते हैं? नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन या क्लोरीन। तो आपका जो सही आंसर है वह है हाइड्रोजन। ब्रह्मांड में सर्वप्रथम उत्पन्न होने वाला पदार्थ जो है हाइड्रोजन है। निम्न में से किसके अणु स्वतंत्र अवस्था में मिलते हैं? हीलियम, आर्गन, नियॉन या उपरोक्त सभी। तो ये आपका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी। ये है स्वतंत्र अवस्था में मिलते हैं ये सभी अणु। अगला प्रश्न, परमाणु धन आवेशित द्रव्यमान का बना होता है, यह बताया जाता है किसके द्वारा? थॉमसन, डाल्टन, रदरफोर्ड या क्यूरी। तो सही आंसर है आपका थॉमसन। यह थॉमसन के द्वारा कहा गया तथ्य है। थॉमसन आपका राइट आंसर। परमाणु धन आवेशित द्रव्यमान से बना होता है। अगला प्रश्न देखेंगे फोर्टी टू, आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितनी होती है? सात, अठारह, पैंतीस, अट्ठाईस। तो इसका जो राइट आंसर है आवर्त सारणी में अठारह वर्गों की संख्या होती है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, आवर्त सारणी में क्षैतिज पंक्तियाँ किसे कहते हैं? वर्ग, आवर्त, आयत या लाइन। तो जो सही आंसर वह होगा आपका देख सकते हैं आवर्त। आवर्त आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, आवर्त सारणी में आवर्त की संख्या कितनी होती है? अठारह, सात, पाँच, पंद्रह। राइट आंसर देख लीजिए सेवन। ठीक है, तो हम सेवन में टिक करके आएंगे। आवर्त सारणी में आवर्त की संख्या सेवन होती है। अगला, गामा किरणें किसे कहते हैं? ऋणावेशित, धनावेशित, उदासीन, ये इनमें से कोई नहीं, वो ऋणावेशित एक्चुअली। अगला इसका जो सही आंसर है वह है उदासीन। उदासीन आपका राइट आंसर हो जाएगा।
गामा किरणों की क्या भेदन क्षमता होती है? नहीं होती है, सामान्य होती है, बहुत अधिक होती है, बहुत न्यून होती है। तो ये बहुत अधिक होती है, बहुत अधिक होती है, ये राइट आंसर होगा आपका। आप देखेंगे अगला क्वेश्चन, थायराइड ग्रंथि की जांच में कौन सा रेडियो एक्टिव पदार्थ होता है? रेडियो आयोडीन एक सौ इकतीस, cobalt sixty, radio phosphorus thirty two, mobile fifty eight. तो आपका जो सही आंसर है वह है radio iodine one thirty one, one hundred thirty one आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे अड़तालीस, रेडियो फास्फोरस थर्टी टू का क्या प्रयोग होता है? ल्यूकेमिया के इलाज में, कैंसर के इलाज में, थायराइड जांच में, विटामिन बी ट्वेल्व के कार्यों की जांच में। तो जो सही आंसर है वह है रेडियो आयोडीन। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ल्यूकेमिया के इलाज में फास्फोरस थर्टी टू का उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं उनचास, सोडियम अयस्क क्या है? पायरोलोटाइट, जिंकाइट, ब्राइन, गिलेना। तो आपका जो राइट आंसर है सोडियम अयस्क क्या है तो वह है ब्राइन। ब्राइन आपका राइट आंसर होगा। तो यहाँ हम देख चुके हैं कि सोडियम अयस्क क्या है, तो यहाँ पर ब्राइन आपका राइट आंसर है। रेडियम की खोज किसने की थी? आइंस्टीन ने, हेनरी बेकवेरेल ने, वेदर फॉर नेम में या मैडम क्यूरी ने। तो आपको बता दें इसका सही आंसर है रेडियम की खोज मैडम क्यूरी ने की थी। नेक्स्ट, और यहाँ पर पचास क्वेश्चन हो गए, पचास फिर हम देख रहे हैं यहाँ पर आगे पचास अगले क्वेश्चन। एक नक्षत्र का रंग निर्भर करता है उसकी, ऑप्शन देखिए, सूर्य से दूरी पर, त्रिज्या पर, घनत्व पर या पृष्ठीय ताप पर। तो सही आंसर है डी, पृष्ठीय ताप पर। क्वेश्चन क्या था आप देखते हैं, एक नक्षत्र का रंग निर्भर करता है पृष्ठीय ताप पर, उसकी पृष्ठीय ताप पर निर्भर करता है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, थोड़ा इसको छोटा कर लेते हैं, आपको ऑप्शन भी दिखाई दे। भीषण सर्दी में ठंडे देशों में पानी की पाइपें फट जाती हैं क्योंकि जमने पर पानी फैलता है। पानी की पाइपों में संकुचन के कारण, उच्च वायुमंडलीय दाब के कारण, उपरोक्त सभी के संयुक्त प्रभाव से। तो ए आपका राइट आंसर, क्योंकि जमने पर पानी फैलता है। ठीक है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं तीसरा, किलोवाट आवर एक यूनिट है किसकी? अब हमें चार ऑप्शन, ऊर्जा का, शक्ति का, बल का या संवेग का। तो सही आंसर है ए, ऊर्जा का, किलोवाट ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किलोवाट आवर ऊर्जा का यूनिट है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, किलोवाट घंटा एक यूनिट है, यह है किसका है? ऊर्जा का, शक्ति का, विद्युत आवेश का, विद्युत धारा का। तो ये इसका भी, ये भी ऊर्जा का, अभी हम देख चुके हैं इसका आंसर। अब देखिए अगला प्रश्न पांचवा, मानव शरीर का साधारण तापमान होता है चालीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस, छत्तीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस, या फिर इसको अंठानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट भी कह सकते हैं, अंठानवे दशमलव चार सेल्सियस, चार डिग्री सेल्सियस, बयासी दशमलव चार डिग्री सेल्सियस। आपका जो आंसर यहाँ पर सही है, मानव शरीर का साधारण तापमान बी होगा, thirty six point nine degree Celsius आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। ठीक है, तो फ़ारेनहाइट में भी इसकी वैल्यू आ सकती है। अगला प्रश्न देख लेते हैं छठवां, रेफ्रिजरेटर खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाते हैं क्योंकि इसके न्यून तापमान पर जीवाणु और फफूंदी निष्क्रिय होते हैं, इसके न्यूनतम तापमान पर रोगाणु मर जाते हैं, इसके न्यून तापमान पर रोगाणु जम जाते हैं, यह खाद्य पदार्थों को रोगाणु रहित कर देता है। सही आंसर ये होगा, इसके न्यून तापमान पर जीवाणु और फफूंदी निष्क्रिय होते हैं। ठीक है, तो यह था राइट आंसर। अगला प्रश्न देख लेंगे सातवां, निम्नलिखित में से किस कारण 100 डिग्री सेल्सियस पर पानी की अपेक्षा 100 डिग्री सेल्सियस पर भाप अधिक गंभीर दाह करती है? भाप में कोई विशिष्ट ऊष्माधारिता नहीं होती, भाप में वाष्पन की गुप्त ऊष्मा होती है, पानी में कोई विशिष्ट ऊष्माधारिता नहीं होती, पानी में संलयन की गुप्त ऊष्मा होती है। सही आंसर होगा बी, भाप में वाष्पन की गुप्त ऊष्मा होती है। अगला प्रश्न देखेंगे आठवां, क्रायोजेनिक किससे संबंधित विज्ञान है? क्रायोजेनिक उच्च तापमान, निम्न तापमान, घर्षण और टूट फूट, क्रिस्टलों की वृद्धि। सही आंसर है आपका बी, निम्न तापमान। क्रायोजेनिक निम्न तापमान से संबंधित विज्ञान है। अगला प्रश्न देख लेंगे नौवां, ईंट के बने भवनों की तुलना में कच्ची मिट्टी के मकान ग्रीष्म और में ठंडे और शीतकाल में अधिक गर्म होने का कारण है। कच्ची मिट्टी अच्छी चालक है, कच्ची मिट्टी बुरी चालक है, कच्ची मिट्टी पर कम ऊष्मारोधी है। जल वाष्पन से गर्मियों में ठंडक और छिद्रों में आने वाली धूप के कारण सर्दियों में गर्म हो जाती है। अब सही आंसर क्या है? कच्ची मिट्टी बुरी चालक है।
ये आपका राइट आंसर होगा। दसवां प्रश्न देख लेते हैं एक बार। जब गर्म पानी को अधिक तप्त गिलास के ऊपर छिड़का जाता है तो वह टूट जाता है, इसका क्या कारण है? अचानक ही गिलास विस्तारित हो जाता है, अचानक ही गिलास संकुचित हो जाता है, जल वाष्पित हो जाता है, गिलास रासायनिक रूप से जल के साथ प्रतिकृत हो जाता है। तो जो सही आंसर है आपका वह होगा बी, अचानक ही गिलास संकुचित हो जाता है। अब अगला प्रश्न देखते हैं ग्यारहवां। आजकल सड़कों पर रोशनी के लिए प्रायः पीले लैंपों का प्रयोग किया जाता है। उन लैंपों में निम्न में से किस गैस का प्रयोग किया जाता है? सोडियम, नियॉन, हाइड्रोजन या नाइट्रोजन। तो जो आपका सही आंसर होगा वह सोडियम होगा, सोडियम राइट आंसर। अगला प्रश्न देखते हैं बारहवां। प्रकाशिक तंतु ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग निम्नलिखित में किसके लिए किया जाता है? बुनाई, वाद्ययंत्र, आंख की शल्य क्रिया या संचार सेवा। डी ही सही होगा इसका, संचार सेवा में ऑप्टिकल फाइबर केबल का यूज किया जाता है। ये राइट आंसर आपका। तेरहवां का देखेंगे। फाइबर ऑप्टिक्स किस सिद्धांत पर काम करते हैं? प्रकाश प्रकीर्णन, पूर्ण आंतरिक अवशोषण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन या ध्रुवण घूर्णन। तो आपका सी ही सही होगा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, सी आपका राइट आंसर होगा। चौदहवां प्रश्न, अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखाई देता है श्वेत, गहरा नीला, हल्का नीला या काला। तो डी आपका सही, अंतरिक्ष यात्री को आकाश काला दिखाई देता है। पंद्रहवां प्रश्न या पैंसठ नंबर का प्रश्न कहेंगे इस वीडियो के हिसाब से, पचास पचास के दो बैच हैं। आकाश में नीला रंग प्रकट होने के साथ संबंधित प्रकाश की परिघटना है। व्यतिकरण, परावर्तन, अपवर्तन या प्रकीर्णन। आकाश में नीला रंग प्रकट होने के साथ संबंधित प्रकाश की परिघटना। सही आंसर है डी, डी आपका राइट आंसर होगा प्रकीर्णन। अगला देख लेते हैं। तरण ताल वास्तविक गहराई से कम गहरा दिखाई देता है, इसका कारण है अपवर्तन, प्रकाश प्रकीर्णन, यहाँ पर परावर्तन या व्यतिकरण। तो व्यतिकरण तो सही आंसर है आपका ए अपवर्तन, ए अपवर्तन राइट आंसर होगा यहाँ पर।
क्वेश्चन देखते हैं अगला, मरीचिका एक उदाहरण है केवल प्रकाश के अपवर्तन का, केवल प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन का, प्रकाश के अपवर्तन और पूर्ण आंतरिक परावर्तन का, या केवल प्रकाश के विक्षेपण का, परिक्षेपण का। तो सही आंसर आपका सी, प्रकाश के अपवर्तन और पूर्ण आंतरिक परावर्तन का। अगला प्रश्न, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, जल्दी जल्दी देखते हैं। कारों के हेडलैम्प में प्रयुक्त दर्पण किस प्रकार के होते हैं? परवलयिक अवतल, समतल, गोलीय अवतल या बेलनाकार अवतल। सही आंसर आपका ए होगा, परवलयिक अवतल आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, उन्नीसवां प्रश्न, साबुन के बुलबुले पर श्वेत प्रकाश डालने से रंग दिखाई देते हैं, इसका क्या कारण है? विवर्तन, ध्रुवण, व्यतिकरण या परावर्तन। सही आंसर है आपका सी, व्यतिकरण। क्वेश्चन ध्यान सुनिएगा, एक ही बार पढ़ेंगे। हीरे की चमक का कारण है प्रकाश का संपूर्ण आंतरिक परावर्तन, प्रकाश का व्यतिकरण, प्रकाश में ध्रुवण, प्रकाश का अपवर्तन। सही आंसर आपका कहला जाएगा प्रकाश का संपूर्ण परिवर्तन, आंतरिक परावर्तन। नेक्स्ट इक्कीसवां प्रश्न, प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? चार ऑप्शन, 5.5 मिनट, 6.8 मिनट, 8.3 मिनट या 9.5 मिनट। सही आंसर आपका 8.3 मिनट, 8.3 मिनट आपका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न 22, वर्णांधता का दोष किस लेंस के प्रयोग द्वारा दूर किया जा सकता है? अवतल लेंस, उत्तल लेंस, सिलेंडरी लेंस, ये उपरोक्त में से कोई नहीं। डी आपका सही आंसर होगा, इनमें से कोई ऐसा लेंस नहीं है। अगला प्रश्न तेईसवां, वायुमंडल के ऊपरी भाग में ओजोन परत हमारी रक्षा करती है किससे? दृश्य विकिरण से, अवतरण किरणों से, पराबैंगनी विकिरण से या अंतरिक्ष विकिरण। स्वाभाविक सी बात बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ये पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है ओजोन परत। निकट दृष्टि दोष या मायोपिया की निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हुए ठीक किया जा सकता है? किसको? निकट दृष्टि दोष को। बेलनाकार लेंस, उत्तल लेंस, अवतल लेंस या समतल लेंस। सही आंसर है आपका सी, अवतल लेंस। अगला प्रश्न देख लेते हैं। रात में कुहासे और कोहरे में फोटोग्राफी करना निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हुए संभव है? पराबैंगनी विकिरण, अवरण विकिरण, सूक्ष्म तरंगी विकिरण या गामा विकिरण। सही आंसर आपका बी, अवरक्त विकिरण। कोहरे में भी इसके जरिए पिक्स ली जा सकती है। अगला प्रश्न देखते हैं छब्बीस, समुद्र में पानी के नीले होने का कारण जल अणुओं द्वारा नीले रंग का छोड़कर अन्य रंगों का अवशोषण, जल अणुओं द्वारा नीचे प्रकाश का प्रकीर्णन, समुद्र जल की अशुद्धता द्वारा नीले प्रकाश का परावर्तन, समुद्र जल द्वारा नीले आकाश का परावर्तन। सही आंसर है बी, जल अणुओं द्वारा नीले प्रकाश का प्रकीर्णन। अगला प्रश्न देखेंगे, सत्ताईसवां, एक सामान्य नेत्र में किस सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या है? 25 मिलीमीटर, 25 सेंटीमीटर, 25 मीटर, कोई नहीं। बी आपका सही है, 25 सेंटीमीटर। अगला प्रश्न, तारों के टिमटिमाने का क्या कारण है? तो यहाँ पर प्रकाश का परिक्षेपण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, वायुमंडलीय परावर्तन या वायुमंडलीय अपवर्तन। सही आंसर है डी, वायुमंडल अपवर्तन, वायुमंडलीय अपवर्तन। अगला प्रश्न, वाहन चालन हेतु पश्च दृश्य दर्पण होता है? साधारण, अवतल, उत्तल, प्रतिलोमित। सही आंसर है सी, उत्तल। उत्तल आपका राइट आंसर हो जाएगा। ध्वनि ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले यंत्र का नाम क्या है? ध्वनि ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में एम्पलीफायर, आलापक, माइक्रोफोन, प्रेषित। सही आंसर है माइक्रोफोन। एक्सरे की खोज किसने की थी? बेकेरल, रोजेंट, मैरी क्यूरी, वानलू। सही आंसर है आपका रोएंटजन। अगला प्रश्न, भूकंप की तीव्रता मापने के लिए किस पैनल का प्रयोग किया जाता है? रिक्टर पैमाना, मैट्रिक पैमाना, सेंटीग्रेड। तो यहाँ पर रिक्टर ही सही होगा, ये आपका राइट आंसर। Easy question. Decibel इकाई का प्रयोग किया जाता है प्रकाश की गति के लिए, उसमें तीव्रता के लिए, ध्वनि की तीव्रता के लिए, रेडियो तरंग की आवृत्ति के लिए। सही आंसर आपका सी, ध्वनि की तीव्रता के लिए। वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है इसलिए मैं जल्दी जल्दी क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा आप वीडियो को। पराश्रव्य तरंग की आवृत्ति होती है विशिष्ट रूप से क्या होती है? 20 किलो हर्ट्ज के ऊपर, बीस हज़ार किलो हर्ट्ज के ऊपर, 200 किलो हर्ट्ज के ऊपर या 2 हर्ट्ज के ऊपर। सही आपका आंसर होगा वह होगा बीस हज़ार किलो हर्ट्ज के ऊपर। अगला प्रश्न देखते हैं पैंतीसवां, निम्नलिखित में से वह उपकरण कौन सा है जिसका प्रयोग पवन के बल एवं वेग के मापन के लिए किया जाता है? एमीटर, एनोमीटर, अल्टीमीटर या ऑडियोमीटर। बी आपका सही होगा यहाँ पर एनोमीटर। ये भी इजी क्वेश्चन था, रट लीजिएगा। स्टेथोस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? धारा का ध्वनि रूपांतरण, ध्वनि का धारा में रूपांतरण, ध्वनि का परावर्तन, प्रकाश का परावर्तन। सही आंसर है सी, ध्वनि का परावर्तन। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चमगादड़ बाधाओं को पता लगा सकते हैं क्योंकि उत्पन्न करते हैं पराध्वनिक ध्वनि तरंगे, पराश्रव्य ध्वनि तरंगे, अश्रव्य ध्वनि तरंगे या सूक्ष्म ध्वनि तरंगे। सही आंसर होगा आपका बी, ये पराश्रव्य ध्वनि तरंगे उत्पन्न करते हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं, चमगादड़ निम्नलिखित में किस कारण से अंधेरे में उड़ सकते हैं? वे अंधेरे की वस्तुओं को देख सकते हैं, उनकी टांगें कमज़ोर होती हैं और भूमि पर परभक्षी उन पर आक्रमण कर सकते हैं, वे रोशनी में कौन उत्पन्न करते हैं, वे पराश्रव्य ध्वनि तरंगें उत्पन्न करते हैं। डी आपका सही आंसर होगा, पिछले क्वेश्चन की तरह ये भी। अगला क्वेश्चन उनतालीस नंबर का, पानी की एक बाल्टी को केवल एक हाथ से ले जाने के बजाय दो बाल्टी को अलग अलग दोनों हाथों से ले जाना आसान होता है क्योंकि ये आपने घर में भी ट्राई किया होगा। बाल्टियों का भार संतुलित होता है, गुरुत्व केंद्र शरीर में होता है, गुरुत्व केंद्र तथा संतुलन केंद्र पैरों में होता है, बाल्टियों में परमाणु परिणामी भार शून्य होता है। तो सी आपका सही, गुरुत्व केंद्र संतुलन पैरों में आ जाता है, ये आपका राइट आंसर होगा। वाहनों के टायर किस लिए अच्छी प्रकार के फुलाए जाते हैं? सम अवस्था में चलना सुनिश्चित करने के लिए, वाहन की भार वहन क्षमता बढ़ाने के लिए, फिसलन से बचने और न्यूनतम घर्षण के हेतु, तेज चलने एवं ईंधन की बचत हेतु। सही आंसर फिसलन से बचने हेतु और न्यूनतम घर्षण घर्षण के लिए हवा उसमें फूल भरी जाती है। किसी उपग्रह में किसी अंतरिक्ष यात्री द्वारा गिराया गया चम्मच फर्श पर गिर जाएगा, अचल रहेगा, उपग्रह की गति के साथ अनुसरण करता रहेगा या स्पर्श रेखीय दिशा में चला जाएगा। सी आपका सही होगा। सॉरी यहाँ पर जी जीरो आ गया है। तो उपग्रह की गति के साथ अनुसरण करता रहेगा। पानी से निकलने के पर शेविंग ब्रश के बाल आपस में चिपक जाते हैं, इसका कारण पृष्ठ तनाव, श्यानता, प्रत्यास्थता या घर्षण। सही आंसर है आपका पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव के चक्कर में ऐसा होता है। अगला प्रश्न, बाल पेन किस सिद्धांत पर काम करता है? श्यानता, बाल का नियम, गुरुत्वीय बल या पृष्ठीय तनाव। तो सही आंसर है गुरुत्वीय बल पे काम करता है बाल पेन। अगला प्रश्न देख लेते हैं चौवालीसवां, वायु की सापेक्ष आर्द्रता का मापन एवं रिकॉर्ड करने वाला उपकरण हाइग्रोमीटर, बैरोमीटर, हाइड्रोमीटर या इलेक्ट्रोमीटर। सही आंसर है आपका बी हाइड्रोमीटर। यहाँ पर आंसर ऊपर नीचे हो गए। अगला प्रश्न, डब्ल्यू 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 का क्या अर्थ है? वर्ल्ड वाइड वेब, आपको ये पता होगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन। तो ये वर्ल्ड वाइड वेब इसका राइट आंसर हो गया है। छियालीस में, दूध को मथने पर क्रीम अलग हो जाती है, इसका कारण गुरुत्वीय बल, अभिकेंद्रक बल, अपकेंद्र बल या फिर घर्षण बल। तो आपका जो सही आंसर है सी होगा, अपकेंद्र बल। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं सैंतालीस, पहाड़ों पर जल कम तापमान पर उबलता है क्योंकि पहाड़ों में ठंड होती है, पहाड़ों में कार्बन डाइऑक्साइड कम होती है, पहाड़ों पर वायु दाब कम होता है, ऑक्सीजन कम होती है। सही आंसर है सी, पहाड़ों पर वायु दाब कम होता है।
चावल पकाना कठिन होता है पर्वत के शिखर पर, समुद्र तल पर, खदान के नीचे या कहीं भी एक जैसा। सही आंसर है ये होगा पर्वत के शिखर पर, क्योंकि अभी पिछले क्वेश्चन में हमने देखा है उसका राइट आंसर, क्योंकि वहाँ वायुदाब कम होता है। गर्म मौसम के दौरान पंखे से सुख मिलता है, इसका कारण पंखा ठंडी हवा देता है, पंखे में हवा ठंडी हो जाती है, हमारा पसीना जल्दी सूख जाता है या हवा का चालकता बढ़ जाती है। सी आपका सही आंसर होगा, हमारा पसीना जल्दी सूख जाता है हवा का। किसी बत्ती में तेल भरने या चढ़ने का कारण तेल का घनत्व, तेल की श्यानता, तेल का पृष्ठ तनाव या तेल का दाब। तो सही आंसर है आपका सी, तेल का पृष्ठ तनाव। तो यह है आपका राइट आंसर। तो गाइज ये सौ क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे वीडियो को आप देखिए, जरूर शेयर करिए।